फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel gardening tricks with Abhay में। आज हम देखिए ये ब्यूटीफुल से देखिए रोज़ के प्लांट के बारे में, इसकी care के बारे में बात करेंगे, कैसे इससे जो desi Rose की वैरायटी होती है उससे अच्छे फ्लावरिंग आप ले सकें और बहुत ही प्यारे प्यारे उससे फ्लावर्स ले सकें। देखिए अभी तीन चार दिनों से विंटर्स में अब ये बारिश हो रही है, आप देख सकते हैं इस टाइम पे भी क्लाउड्स हैं। और और हमारे ये जो रोज़ का प्लांट है ये देखिए ज़मीन में लगा हुआ है और देखिए कितने बड़े साइज़ के इस टाइम पे इस पे रोज़ भी आ रहे हैं और बहुत ही अच्छे से ये फ्लावरिंग भी इस टाइम पे प्रोड्यूस कर रहा है। आप देख सकते हैं इसमें कितनी सारे रोज़ इस टाइम पे आ चुके हैं और आप Bud's भी देख सकते हैं कितनी अच्छी हेल्दी इसमें Bud's बन रही हैं। बहुत सारी इसमें Bud's हैं और बहुत सारे फ्लावर्स देखिए इस टाइम पे इस पे आ रहे हैं। तो आज हम इसकी care के बारे में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए हमने जो रोज़ का जो ये प्लांट है ये ज़मीन में लगाया हुआ है और आपने गमले में लगा रखा है अपना रोज़ का प्लांट। तो देखिए उसका जो सोयल मीडिया होना चाहिए वो बहुत ज़्यादा पोरस और वेल ड्रेन्ड होना चाहिए। तो आप उसमें फिफ्टी परसेंट गार्डन सोयल और थर्टी परसेंट आप उसमें कंपोस्ट, ट्वेंटी परसेंट सैंड लें। ऐसे मिक्सचर में रोड प्लांट को अपने ऐसे सोयल मीडिया में आपको अपने इस प्लांट को लगाना है। और फ्रेंड्स देखिए इसमें जो fertilizer होता है वो काउडंग fertilizer बहुत ही अच्छा होता है, इसलिए हमने थर्टी परसेंट काउडंग fertilizer लिया है। तो आप ऐसी मंथली इसमें एक मुट्ठी काउडंग fertilizer ज़रूर गेरें। अच्छी सड़ी हुई गोबर की खाद या फिर बर्मी कंपोस्ट भी आप इसमें गेर सकते हैं। और इसको कंपोस्ट ही बहुत ज़्यादा पसंद होती है, जैसे कि आप टी की कंपोस्ट ही बना सकते हैं जो आप घर में चाय बनाते हैं चाय पत्ती से। उसको क्या करना है, आप जो चाय पत्ती हो जो आपने यूज़ कर ली उसको अच्छे से वॉश कर लें। वॉश करने के बाद आपने जो वो चाय की पत्ती ली है वो आधा चम्मच आप इसे हफ्ते में दें या फिर एक लीटर पानी में ओवरनाइट सोक करके वही पानी चाय पत्ती के साथ इसे दे दें। अगर आपके पास वो चाय पत्ती नहीं देना चाहते हैं तो आप जो नॉर्मल फ्रेश जो टी आती है वो आधी चम्मच ली थी तो आप उसे आधी चम्मच से भी और हाफ क्वांटिटी कर दीजिए और इसे एक लीटर पानी में घोल के हर हफ्ते इसको दीजिए। तो इससे बहुत ही अच्छे और ब्यूटीफुल देखिए रोज़ के flower आते हैं। तो आप ऐसे ही बहुत ही प्यारा देखिए रोज़ का ये flower बड़े साइज़ में जो देखिए खिल रहे हैं। और आप इसे फ्रेंड मस्टर्ड के एक fertilizer एक मुट्ठी एक लीटर पानी में डिज़ोल्व करके रखें और उस एक मुट्ठी fertilizer को आप चार दिन के लिए रखें सोक करके एक लीटर पानी में, फिर उसे दस लीटर की बाल्टी में डिज़ोल्व करके अपने सभी प्लांट्स में जितना पानी की रिक्वायरमेंट होती है उतना दें। उससे बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करता है। और सनलाइट आप इसको फुल सनलाइट अगर प्रोवाइड कराएंगे तो बहुत ही अच्छी इस पर फ्लावरिंग होगी। और फ्रेंड्स अगर आप अपने प्लांट की देखिए लीव्स को अच्छा करना चाहते हैं कि ग्रीन लीव्स रहें बहुत ही ज़्यादा हेल्दी, तो उसके लिए आप वीकली fungiside का या फिर इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड जो भी आप मार्केट में लाना चाहते हैं उसका इस पर स्प्रे करें। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी आज रोज़ की care. अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे CHANNLE को प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा Share कीजिएगा। Okay friends, take care, happy gardening.